हाई फ्रेंज मैंनी की आप लोगों का स्वागत करती हूं इस ओनलाइन यूटूब प्रोमोशनल वीडियो में जहां आप सीखते हैं बेसिक और एडवांस टैली प्राइम इस वीडियो में मैं आपको पताऊंगी परचेज की जो हमने एंट्री की थी उस एंट्री के डाटा क आपको इस परचेज की बिल कैसे निखानी है और इससे आप मतलमे कीसी और को कैसे रोकरुघना इसके लिए हम प्रिंत आउट पे जाएंगे यहाँपे कोंफिग्रेशन से जांगे और जो भी इसका होगा प्रिंट की इंफोमेशन header information क्या आपको information नी कितने इंपिस्टा ही वो दीजिए show date range report, show details time, show date and time की voucher जो भी आपको ताइम की सारे details गें है तो आप yes कर लिजिए and then आपके accept कर लिजिए और हम इस entry को किसी और के उपर जो हमने ये bill लिया हम से email पे से चलिए तो हम आएंगे mail पे, mail पे आने के बाद हम आएंगे configuration पे और mail में हमें जो जो setting करनी है वो कर सकता है, अगर आप चार रहें कि आपका bill cc में show हो तो yes किजिए, show bcc में हो तो yes किजिए show more के जाए और भेरतारे जो options वगर है, prepared defined message, predefined email profile, show additional details अगर आप इसे yes कर सकते हैं, अंदरवाज no रहने दे, header information पे इंप्रिंट की address चाहिए, copy में है, जिन्स जो आप निकल रहेंगे, बिल की address के साथ साहिए तो yes कर दिजिए, talk margin report वगर है यह सब, company की details, अगर आप company का logo देना चाहिए तो वो company का नाम देना चाहिए, तो वो company की address देना चाहिए, उसे yes कर दिजिए, देना चाहिए, yes कर दिजिए, CIN number दिखना चाहिए, तो yes कर दिजिए, जातरवाज इस company को आप accept कर दिजिए तो यहां से email की जो configuration आपने तारीक यह है, वो करने के बाद आप इस company को direct कर देंगे, mail और mail पर जाकर के आप करेंगे और सारी configuration अनेबल करने के बाद आप keyboard से प्रेस करेंगे, control M और जो भी email address होगा वो डाल दिजिए, जिसको भेज रहे हैं, उसका email address डाल दिजिए, जो भी हो आपके पस, अगर आपके पस पहले से हैं तो multiple address जो आपके पास उसमें से choose कर दिजिए, तरवाज new address जो आपको ड आपको जिसकी को भी भेज नहाँ, इसके details डाल दिजिए, अब आप subject में भेज क्या रहे हो, तो invoice के जगा आप डाल दिजिए, purchase bill, अभी purchase invoice bill, अगर आपके बील के बार में आपको कुछ information देनी ही कि किस type की बील थी, कौन से सोब किया, वो सब डाल के आप इसे control A करके आप यहाँ से mail कर दिजिए, तो वो आपके company पे mail चला जाता है, आप जिसको भेज रहे हैं उसके उपर, आपने जो mail किया, वो जिस किसी का भी आप mail ID डालेंगे, उसी के mail, email ID पे हो जाएगा, अगर आपको एक साथ 10 आदमी को mail करना है, इस दी खोर्ट को, तो आप multiple mail select करके, उस mail को 10 आदमी को mail कर पकते हैं, अगर आपको हमारे complete course की वीडियो चाहिए, तो आप IPT Excel School की mobile app डाउनलोड करें, और वहाँ से आपको मिलता है, प्राइम की basic to advance, एकाउंट के साथ सारी वीडियो और complete VBA की वीडियो, Excel with micro programming की वीडियो, advanced Excel with formula की वीडियो, one to one like classes, जिसे की आपको कैसे connect करें उसकी वीडियो, तो आप खटा खट से description box में, नीचे हमारे वीडियो का link दिया गया है, पिसकी description box पे जाए, और वहाँ से वीड वीडियो की link को download करें, और अपने मनपशंद course को choose करें और वहाँ से purchase करें, अगर आपको कोई doubt है, link download करने में, या से purchase की वीडियो को email करने में, तो आप इस number के call करके अपने doubt को clear कर सकते हैं, thank you.